Hello everyone, welcome to RARA. दोस्तों आज मैं आई शेडो का रिव्यू करने वाली हूँ। This is from e l f Cosmetics और आप देख सकते हैं इस तरीके की बेहद खूबसूरत पैकेजिंग में आती है। एंड सबसे पहले मैं आपको इसके यहाँ पर इंग्रेडिएंट चेक करा देती हूँ। आप देख लीजिए सारे के सारे इंग्रेडिएंट की लिस्ट आप यहाँ देख सकते हैं। ये फोर हंड्रेड रुपीज़ की आती है। Bite size eye shadow rose water इसका नेम है। एंड इसकी जो प्रोडक्ट क्वांटिटी है three point five gram product quantity आती है। और इसका जो, जो मैं अभी शेड अप्लाई किया है मैंने, ये सारे शेड्स मैं आपको पहले लगा करके दिखा देती हूँ, फिर इसके विषय में बात करेंगे। तो मैं अप्लाई करने वाली हूँ एल्फ का bite size eye shadow palette rose water और इसी का रिव्यू अभी हम कर रहे हैं। सो, इसमें फोर शेड्स हैं, आप यहाँ पर देखिए, और इसके शेड्स बहुत ही खूबसूरत हैं। एंड इसकी प्रोडक्ट क्वांटिटी 0.120 ZOZ है, थ्री पॉइंट फाइव ग्राम। ऑलराइट, सो ये दो लैंग्वेजेस में इस पे मेंशन है, मैं कुछ और ही पढ़ रही थी, बट मैं आपको दिखाऊं ये पैलेट बहुत ही टाइटली ओपन होती है, बहुत ही टाइट से ये लग जाती है। ये एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। लाइक आई शेडो को आप जब भी कैरी करके कहीं ले जाओगे ना, इस तरीके से साउंड आएगा, आप इसको बंद करके, और जब ओपन करेंगे तो थोड़ा सा ये ऐसे है, ऐसे हल्का सा साउंड करके थोड़ा सा ये ओपन होगी। तो ये एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट होता है। लाइक यूं ही खुल नहीं जाएगी, और अगर टूटी भी है या गिर के टूट गई है कोई eyeshadow palette आपकी, तो ये खराब नहीं होगी, लाइक इसमें वो बंद हो जाएगी, आप सेट कर सकते हो। दूसरा, अभी मैं इसको अप्लाई करने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैं नेचुरल शेड ले रही हूँ मैट, जो सेकेंड नंबर पे है। एंड मैं ना फिंगर से ही ब्लेंड करने वाली हूँ बिकॉज मुझे आ, मुझे नहीं नीड लगती है ब्रशेस की। एंड वैसे भी मैं इससे इससे पहले जो मैंने लेवेंडर कलर का जो लहंगा आ, का रिव्यू किया था ना, आपने नहीं देखा है तो चेक करिएगा, बहुत कमाल का पिगमेंटेशन है इन eyeshadow palette के शेड का। तो वो जो लहंगा मैंने पहना था उसमें यही शेडो मैंने यूज़ किए थे, आई शेडो सारे के सारे, इसी से मैंने लुक क्रिएट किया था। और उसके बाद में दूसरा यहाँ पर थोड़ा सा शाइनी सा है, सो इसको मैं लूँगी जस्ट here और अच्छे से मैं इसको सॉफ्टली अप्लाई करने वाली हूँ। पता है सबसे अच्छी चीज़ इस पर फॉल आउट नहीं होता है, लाइक बहुत ही नेचुरल तरीके से आप इसे अप्लाई कर सकते हो। फिर मैं ले रही हूँ इसका पिंक शेड, मैं आपको जस्ट ऐसे ही अप्लाई करके दिखा रही हूँ। एंड ये ऑल डे स्टे करती है, बहुत अच्छा पिगमेंटेशन है, बहुत ही नेचुरल सा लुक देती है। ये जो हल्का सा डार्क कलर है ना, इससे आप यहाँ पर थोड़ा सा एक ड्रामा क्रिएट कर सकते हो इस तरीके से।
बहुत ही लाइटली। सो, यही सेम uh, चीज़ करूँगी मैं। उससे पहले मैं हाईलाइटिंग करने वाली हूँ uh, इसी शेड से। एंड ये काफ़ी काफ़ी अच्छा eyeshadow palette है, rose water. पहली बात तो इसका नाम ही इतना खूबसूरत है। उसके बाद मैं वापस मैं ले रही हूँ ये मैट कलर सेकेंड नंबर वाला। यहाँ देख सकते हैं पिगमेंटेशन, आप यहाँ देख लीजिए। ओके, हालांकि मैंने थोड़ा सा अप्लाई कर लिया था। उसके बाद मैं लेने वाली हूँ सेम यही shade for shine and I love this eye shadow. मतलब ये अगर आपको चाहिए फ़ौरन ले लीजिए, बट इस पे ना ट्वेंटी परसेंट ऑफ तक डिस्काउंट आता है और कई बार बाई टू गेट वन का ऑफ़र भी चलता है, तो वो ऑफ़र चेक करते रहिएगा, आपको काफ़ी फ़ायदा हो जाएगा। इसमें ना छः पैलेट आई हैं। उसके बाद मैं ये पिंक कलर ले रही हूँ हल्का सा यहाँ पर। ओके, बट अधूरा अधूरा सा क्या है, डार्क कलर, हल्का सा एक शेड लिया, बहुत अच्छे से ब्लेंड। आप सोचो ये फिंगर्स इतने अच्छे से ब्लेंड हो रही है, बहुत कमाल की eyeshadow palette है। प्लस अगर आपके पास एक भी है ट्रैवलिंग में तो आपको बहुत ज़्यादा आई शेडो कैरी करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत झंझट पालने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद हम हाईलाइटिंग करेंगे शेड नंबर वन से ही। फाइन, तो ये मैंने अप्लाई कर लिया आई शेडो एंड बहुत ही सही है, नेचुरल है। अब मैं क्या करने वाली हूँ, इसी का ये पिंक शेड लेने वाली हूँ, हल्का सा जो है यहाँ पर आप देखिए, हल्का सा लोअर लैश लाइन के पास, बहुत सॉफ्टली। इससे ना नेचुरल सा लुक आ जाता है। उसके बाद ज़रा सा ब्राउन, ज़रा सा सी। ओके, इसके बाद में क्या करना है कि आप कोई भी आईब्रो पेंसिल का ब्रश ले सकते हो एंड उससे थोड़ा सा उसको फिनिश दे सकते हो, बिकॉज हाईलाइटर अप्लाई करने के टाइम पर थोड़ा सा ना लग ये लग जाता है आई शेडो, हल्का सा लग गया है। तो अब ये क्लीन हो गया और अब ये बिल्कुल परफेक्ट तरीके से मैंने अप्लाई कर लिया है। लेकिन इसमें कमी क्या है, मस्कारा की, तो मैं कंप्लीट मेकअप के बाद मिलती हूँ आपसे। और ये कहूँ कि मैं ये आपको रेकमेंड करती हूँ या नहीं, जी हाँ, मैं हंड्रेड परसेंट आपको ये रेकमेंड करती हूँ, आप ट्राई कर सकते हो। एंड इसके जो स्वैचेस हैं वो मैं अभी भी दिखा देती हूँ और डे टाइम में भी आपको दिखाऊंगी। सो, यहाँ पर आप देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये वाला शेड दिखा रही हूँ। कुछ कुछ कैंडी बार से मिलता जुलता है ये, कैंडी बार और हनी ड्यू से आपको पास से भी दिखाऊंगी इनका पिगमेंटेशन। अभी थोड़ा पहले अप्लाई कर लेती हूँ। एंड ये बहुत क्रीमी, बहुत बटरी हैं, जैसा मैंने आपको बताया था, बहुत ज़्यादा अच्छे आई शेडो हैं। My God, number four, alright. तो ये चारों शेड मैंने अप्लाई किए हैं। यहाँ पर आप देखिए शाइन आप समझ सकते हैं, बहुत ही अल्टीमेट एकदम नेचुरल फिनिश जो आती है ना मेकअप में, वो अगर आपको चाहिए तो आप ये ट्राई कर सकते हो। इसके जो दो शाइनी शिमरी शेड है ना, ये बिल्कुल Colorbar के पिगमेंट से मिलते जुलते हैं, हालांकि वैसे नहीं है बट ओवरऑल बहुत अच्छे हैं दोस्तों। So I love this palette.
यहाँ पर मैं आपको दिन की रोशनी में ये eyeshadow palette के शेड्स दिखा रही हूँ। आप देखिए ये जो डार्क स्मोकी स्मोकी सा आई शेडो शेड है, इसमें हल्का गोल्डन ग्लिटर भी है जो कि बहुत ही अच्छा इसका लुक देगा। और आप इन्हें ब्रश की सहायता से अप्लाई कर सकते हो। और मैं आपको दिन की रोशनी में इसे दिखा रही हूँ दोपहर के टाइम में तीन बजे। और यहाँ पर आप पास से देख सकते हैं ये जो मैट वाला है, थर्ड वाला, ये कितना ज़्यादा पिगमेंटेड और बटरी है। उसी के साथ में मैं आपको ये शेड्स धूप में भी दिखाऊंगी, जिससे कि आपको अंतर समझ में आए कि छाँव में और धूप में इनके पिगमेंटेशन में क्या फ़र्क पड़ेगा क्या नहीं। और काफ़ी अच्छे से स्किन पर ये कॉम्प्लीमेंट करते हैं because ये एक न्यूड शेड की पिंक पैलेट है। यहाँ पर आप देखिए डार्क कलर जो है वो थोड़ा सा ब्राउनिश में चेंज हो गया है because ये धूप में हल्का सा येलो टोन इनमें आ गई है ज़्यादा। और ये जो है ओवरऑल अच्छा eyeshadow palette है। मैं इसे हर किसी को रेकमेंड करूँगी, अगर आपके बजट में है तो ले लीजिए।
तो इतनी आसानी से आप इसे अप्लाई कर सकते हो, पता है ब्रश का कोई झंझट ही नहीं है, आप इसको सिंपली उठाओ और इस तरीके से अप्लाई करो। एंड मुझे ना इसको जब मैंने अप्लाई किया था उसके बाद मैंने बहुत सारे वीडियो शूट किए एंड उसके बाद काफ़ी सारा रेस्ट किया, खाना खाया, उसके बाद मैंने कॉफ़ी पी, मतलब बहुत टाइम हो गया, लाइक सात से आठ घंटे होने को है, लेकिन मेरा आई शेडो एज it is है, प्लस बहुत ही परफेक्ट ब्लेंड हुआ है ये। एंड इसमें किसी प्रकार की कोई क्रीज या कुछ नहीं पड़ी। लेकिन अगर उसके बाद भी अगर आप इसका डबल कोट टचअप करते हो तो कैसा सा लुक आएगा। मैं पिंक और हल्का सा ये जो शैम्पेन शेड है, दोनों शेड्स को मिक्स करके अप्लाई करने वाली हूँ आईलिड पर, ताकि हल्का एक्स्ट्रा शाइन करे ये, है ना। और आपको पता है ये इतनी बटरी इतनी बटरी आई शेडो है कि ओ my God, आपको ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। और पता है सबसे खूबसूरत पैलेट अगर इसमें है तो ये rose water palette है। एंड अपने अपने कलर की चॉइस भी होती है, बट rose water ऐसा शेड है। एंड दूसरी जो है वो है cream and sugar, I think so. So ये दो पैलेट ऐसी हैं
ये तो मैंने गिव अवे में भी रखी हुई है मेरे पिछले वीडियो में, आप देखिएगा नायका हॉल वीडियो में। सो, देखिए किसको जाती है। और ये बहुत खूबसूरत है और मतलब मैं आपको ये रेकमेंड करूँगी। बहुत लॉन्ग लास्टिंग है, फॉल आउट नहीं होता है, शेड्स बहुत अच्छे से स्किन पे कॉम्प्लीमेंट करते हैं एंड बिल्कुल नेचुरल नेचुरल सा शेड है। सो, कहीं ना कहीं you know makeup को बिल्कुल एक्सेस जो बहुत ही भड़कीला मेकअप होता है वैसा वाला नहीं बनाने वाला है, बहुत सॉफ्ट, बहुत प्रिटी, बहुत अट्रैक्टिव मेकअप बनाने वाला है। और मेरा जो लेवेंडर कलर का लहंगा का रिव्यू किया था ना मैंने, यही eyeshadow palette यूज़ की थी एंड ट्रस्ट मी <laughs> ये काफ़ी खूबसूरत शेड निकले। सो आई पिगमेंट ही इतनी कॉस्टली आती हैं तो आपको ये चार शेड मिल रहे हैं फोर हंड्रेड रुपीज़ में, जस्ट बिकॉज ऑफ फॉर्मूला इसका बहुत अच्छा है, बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा है। लाइक इसको आप भले ही मैट फॉर्मूला ले लो, मैट तो इतना बटरी है, सी बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत ही सही चीज़ है ये, जैसा मैंने आपको दिखाया था। तो ये यहाँ पे मत जाइए, lipstick स्वैचेस किए थे मैंने थोड़ी देर पहले। बाकी आ, मतलब मुझे ये अच्छा लगा और मैं इसे टीनेजर्स को, हर किसी को ये रेकमेंड करूँगी एंड ज़रूर से बोलूँगी कि आप ट्राई कर लीजिएगा। और अगर आपको लेना है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, ख़रीद लीजिएगा। इसके मैं अब मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लग रहा है ये ब्रांड, मैं इसके ना और भी प्रोडक्ट यूज़ करना चाहूँगी। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, इस ब्रांड के जो प्रोडक्ट हैं वो तीन सौ रुपये, चार सौ रुपये से थाउजेंड के अंदर हैं। लाइक इनको आप ले सकते हो अगर आप चाहो धीरे धीरे, लेकिन कुछ ब्रांड्स तो ऐसे हैं जो लेटेस्ट जब मैं लॉन्चिंग उनकी देखती हूँ वेबसाइट पे एंड ओ माय गॉड, पाँच हज़ार का आईलाइनर, एक सिंगल अगर आप ब्लश ले रहे हो पाँच हज़ार का ब्लश <laughs> इस तरीके के प्राइस हैं तो नहीं। लेकिन जो डेली वेयर के लिए, ऑफिस के लिए, कॉलेज के लिए, या जिन्हें शौक़ है मेकअप का, या फिर जो बिगिनर हैं उनके लिए, ब्राइड्स के लिए, आई थिंक ये बहुत परफेक्ट एंड बहुत ही क्यूट किट है। So you should try this. मतलब मेकअप को मैं उतनी जल्दी बोलती नहीं हूँ कि वाओ, और uh, मतलब लिपस्टिक्स तो अच्छी लगती हैं सबको, लेकिन eye shadow I love it, मतलब मुझे ये अच्छा लगा है। और आई थिंक आपको यूज़ करके इसको रेगरेट तो बिल्कुल नहीं होगा। और सबसे अच्छी चीज़ है, आपको ना कुछ और नहीं करना है, इस सिंगल शेड से आप स्मोकी आई लुक क्रिएट कर सकते हो। सो, काफ़ी अच्छी है एंड पैकेजिंग तो आप देख ही रहे हो। तो इसके अलावा इनके डीप पिक्चर्स देखने के लिए मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं और मुझे Facebook पे फॉलो कर सकते हैं। मेरे अनदर चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मेरे चैनल पर बहुत सारे अमेजिंग वीडियो ज़रूर देखिएगा। थैंक यू सो मच। खुश रहिए दोस्तों, अपना ध्यान रखिए और सपोर्ट करने के लिए थैंक यू सो मच वापस से। एंड आप सभी को बहुत सारा प्यार।